किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इस लहसुन के कंद को बड़ा कैसे बनाएं, कंद को बड़ा करने के लिए हमें कौन-कौन से काम करना चाहिए, तो इसके बारे में हम वीडियो में डिटेल के साथ बात करेंगे, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक ज़रूर देखें। और किसान भाइयों, चैनल पर नए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये लहसुन का जो पौधा आपको दिखाई दे रहा है यह लगभग सौ दिनों का हो चुका है। तो अब इसमें आप देख रहे होंगे कि इसमें तने का विकास काफ़ी अच्छा हो चुका है और पत्तियां भी काफ़ी ऊपर तक चली गई हैं और पत्तियों में हरापन भी देखने को मिल रहा है। तो अब इस समय पर इस चीज़ की ज़रूरत है कि लहसुन का जो कंद है इसको बड़ा करना है। अब इस समय पर ना तो तने के विकास की ज़रूरत है, ना जड़ के विकास की और ना ही पत्तियों के विकास की। अब हमें ज़रूरत है तो सिर्फ कंद के विकास की। तो अब कंद का विकास करने के लिए आपको कौन-कौन से काम करना चाहिए इसके बारे में हम बात करते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले तो जब आपके कंद का विकास शुरू हो जाता है तब आप लहसुन को ज़्यादा जल्दी जल्दी पिलाए नहीं, क्योंकि अगर आप लहसुन को ज़्यादा जल्दी सिंचाई करते हैं तो उससे क्या होगा कि ये जो लहसुन का कंद है ये अच्छे तरीके से विकसित नहीं हो पाएगा। तो आप लहसुन में नमी खत्म होने के बाद ही उसकी सिंचाई करें। उसके अलावा अगर हम बात करें प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर की, तो किसान भाइयों प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का क्या काम होता है कि जो पौधे की पूरी ग्रोथ होती है उसको रोक देना। यानी कि अगर हम इसमें प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का स्प्रे करते हैं तो ये ग्रोथ ऊपर की तरफ से रुक जाएगी और पौधे की पूरी एनर्जी, पूरी ताकत उसका जो कंद है उसमें जाने लग जाएगी। यानी कि पूरी एनर्जी इस, इस तरीके से इस कंद में जाएगी, तो उससे क्या होगा कि कंद का विकास काफ़ी अच्छे तरीके से होगा। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के रूप में आप सिजेंटा कंपनी के कल्टार का भी प्रयोग कर सकते हैं या फिर बीएसएफ के लिहोसिन का भी प्रयोग कर सकते हैं, और आप चाहे तो गार्डा के चमत्कार का भी प्रयोग कर सकते हैं। यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन से प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करते हैं। अब बहुत सारे किसान भाई ये बोलते हैं कि अगर हम प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करते हैं तो फिर उसकी, फिर उसके प्रयोग से लहसुन की भंडारण क्षमता पर तो कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो किसान भाइयों, जहाँ तक मुझे पता है तो बहुत सारे किसान भाई सिजेंटा कल्टार का स्प्रे करते हैं और वह लहसुन को बहुत ज़्यादा दिनों तक स्टॉक करके रखते हैं। तो कुल मिलाकर बात करें तो पीजीआर के प्रयोग से लहसुन की भंडारण क्षमता पर कोई भी प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। उसके अलावा किसान भाइयों, आप इसमें पोटास और बोरान का प्रयोग करके भी कंद को बढ़ा सकते हैं। पोटास और बोरान के प्रयोग से कंद में कंद का आकार बढ़ता है, कंद में चमक भी बढ़ती है, इसलिए आप उनका स्प्रे भी कर सकते हैं या फिर आप ज़मीन में चलाना चाहे तो चला भी सकते हैं। इन दोनों के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब, उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो किसान भाइयों, यही कुछ बातें थी जो आपके साथ आज शेयर की। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।